आज हमारी Class चालू करते हैं। जो हम पिछले चार दिनों से एक टॉपिक के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और वो टॉपिक हमारा percentage. तो अभी हम इसी टॉपिक को अब कंटिन्यू करेंगे और हम इसमें कुछ एक नई नई चीज़ें हैं, जैसे जैसे टॉपिक आगे बढ़ेगा हम कुछ ना कुछ नया सीखते चले जाएंगे। आज का हमारा जो टारगेट है, हम क्या सीखना चाहते हैं कि भाई percentage के जो कुछ कुछ क्वेश्चंस आते हैं, percentage के क्वेश्चंस आते हैं, इसके बेस के ऊपर आते हैं रेक्टेंगल, आयत और वर्ग के बीच। चलो एक काम करते हैं, पहले हम एक कॉन्सेप्ट सीखते हैं, उसके बाद में धीरे धीरे क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे। तो अगर मान लो मैं आपसे एक चीज़ पूछता हूँ, आप मुझे बताइए, मैं आपसे पूछता हूँ कि भाई what is rectangle, आयत, आयत क्या है? आप लोग मुझे क्या बोलते हैं कि भाई आयत ये इस तरीके का एक शेप है, शेप है, ठीक है। इसमें आमने सामने के जो साइड्स होते हैं, ये साइड्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो नंबर एक बात तो क्या बोलेंगे आप, अपोजिट साइड्स, साइड क्या होते हैं, आर इक्वल, ठीक है। नंबर दो बात क्या बोलेंगे आप, तो देखो नंबर दो बोलेंगे कि ये जो एंगल बनेगा, ये एंगल बनेगा, इधर से ये एंगल बनेगा और इधर से ये एंगल बनेगा। तो ये एंगल क्या होंगे, each angle between sides would be equal to 90 degree. दूसरी चीज़ आप ये बोलेंगे, अगर मैं आपसे बोलता हूँ तीसरी बात क्या होनी चाहिए, तो तीसरी बात आप क्या बोलेंगे, ईच साइड तो रहने दीजिए, मतलब opposite, opposite sides are parallel to each other. तब क्या होगा, जो साइड्स होंगे वो क्या होंगे, पैरेलल होंगे ईच अदर। अभी देखो, जैसे मैंने मान लो ये एक एज्यूम कर लिया ए बी सी डी कोई एक रेक्टेंगल है, इसका मतलब क्या होगा, देखो पहला वाला कंडीशन अगर ट्रू हुआ तो इसका मतलब क्या होगा, ए बी जो साइड है वो साइड किसके इक्वल होगा, सी डी के, एंड बी सी साइड है ये किसके इक्वल होगा, सी डी के। पहला कंडीशन ट्रू। दूसरा कंडीशन क्या होगा, जितने भी एंगल हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप ले लो, क्या बना एंगल ए डी सी कितना 90 डिग्री। दूसरा एंगल देख लो बी सी डी ये कितना 90 डिग्री। तो ऐसे करके आप देख रहे हो सारे के सारे एंगल्स कितने हैं, 90 डिग्री के हैं सारे एंगल्स। ठीक है, तो कोई दिक्कत है? अब देखो ये तीसरा कंडीशन बोलता है कि पैरेलल होंगे सारे के सारे साइड्स, तो क्या होगा, ए बी पैरेलल किसके होगा, सी डी के, और बी सी पैरेलल किसके होगा। अगर ये कंडीशंस फॉलो होती हैं तो ये जो शेप होगा ये शेप कैसा होगा, एक एंगल होगा। ठीक है, तो कोई दिक्कत? अभी मान लो अगर हम लोग बोलते हैं कि भाई इसका एरिया निकालो, एरिया निकालो, तो एरिया निकालने के लिए क्या करना, हम लोग क्या क्या एज्यूम करते हैं कि इसका जो एक साइड है, सबसे बड़ा जो साइड है उसको हम लोग क्या एज्यूम करते हैं, तो क्या बोलते हैं हम लोग, लेंथ। दूसरा जो साइड है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मतलब लेंथ को तो हम लोग क्या बोलते हैं, लंबाई, विड्थ को हम लोग क्या बोलते हैं, चौड़ाई। ठीक है, तो एरिया निकालने की बात है, मतलब क्या निकालना आपको, क्षेत्रफल निकालना है। तो आप क्या बोलते हैं, लंबाई और चौड़ाई दोनों को मल्टीप्लाई कर दें तो आपको क्या मिल जाएगा, एरिया मिल जाएगा। इसी प्रकार आप क्या बोलते हैं कि लेंथ और विड्थ दोनों को मल्टीप्लाई कर दें तो आपको कुछ ना कुछ एरिया यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट है? नहीं। चलिए अब इसका आगे चलते हैं। चलो अब इसका आगे देखते हैं कि मान लो अभी आपने ये सीखा है कि भाई एरिया निकालना है तो क्या करें, लेंथ और विड्थ को दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, आपको मिल जाएगा, यानी लंबाई और चौड़ाई दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, इसका एरिया मिल जाएगा। अभी अगर मैं आपसे मैं कहता हूँ कि मान लो सपोज करो ये एक रेक्टेंगल है, एक रेक्टेंगल है, मान लो पी क्यू आर और एस, अगर एक रेक्टेंगल है, मान लो इसका मैं आपको कुछ साइड देता हूँ कि मान लो जैसे मैंने आपको दिया सपोज करो हंड्रेड, ये भी मैंने आपको दे दिया कितना, सपोज करो हंड्रेड। अगर मैंने आपसे मैंने बोला कि आप एक काम करें, इसका एरिया निकालें, आप क्या बोलेंगे, हंड्रेड को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दें, कितना आएगा, टेन थाउजेंड।
अगर ये सेंटीमीटर में दिया है, ये सेंटीमीटर में दिया है, ये आंसर किसमें आएगा आपका? सेंटीमीटर स्क्वायर में आपका आंसर आएगा, ठीक है। अब देखिए जो कंपटीशन में जो क्वेश्चंस आते हैं वो किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, वो बोलते हैं कि आप एक काम कीजिए, जो, जो इसकी जो लेंथ है, लेंथ है इसका आप क्या करें, कुछ परसेंट आप इसको इंक्रीज कर दें, मतलब एक्स परसेंट बढ़ा दें। विड्थ है, आप इसको भी क्या करें, कुछ परसेंट आप इसको इंक्रीज कर दें। तो आप आपसे बोलता है कि अब आप एक काम कीजिए, अब इसका एरिया निकालिए, इसका एरिया कितना होगा, ठीक है। एक तरीके का तो क्वेश्चन ये आता है कि इसका एरिया कितना होगा। सेकंड टाइप का क्वेश्चन आता है कि इसका एरिया, इसका एरिया कितने परसेंट, कितने परसेंट क्या होगा, या तो इंक्रीज होगा या फिर डिक्रीज होगा। इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं और बहुत पॉसिबिलिटी है ऐसे क्वेश्चंस 99% आते हैं। ये क्वेश्चन तो फिर भी बहुत कम आते हैं इस तरीके के क्वेश्चन, लेकिन इस तरीके के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। तो देखो अभी जब आपने इसको बढ़ा दिया तो इसका मतलब ये क्या हुआ, यही था। चलो अब इसकी जगह कुछ डेटा एज्यूम करते हैं। सपोज करो मान लो इसको हमने कितना परसेंट बढ़ा दिया था, मान लो एज्यूम करो इसको हमने बीस परसेंट इंक्रीज कर दिया, मान लो इसको बीस परसेंट इंक्रीज कर दिया, सपोज करो इसको दस परसेंट इंक्रीज कर दिया। तो देखो अभी क्या होगा, अगर मैं इसी को दोबारा से ड्रॉ करता हूँ, अगर मैं बीस परसेंट इंक्रीज करूँगा तो ये साइड इतना लंबा हो जाएगा, विड्थ को देखेंगे तो ये कितना इतना बड़ा जैसा हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं ओरिजिनलिटी में जाके देखता हूँ तो P और मेरे को Q कहाँ तक मिलेगा, इस जगह तक ही मिलेगा, R और S इतना मिलेगा। लेकिन ये जो एरिया है, ये एरिया मेरा क्या हो गया है, बढ़ गया है, क्योंकि मैंने क्या किया है, लेंथ और विड्थ दोनों को बढ़ा दिया है। तो अभी मुझे निकालना है कि ये जो एरिया जो मेरा बढ़ा है, ये टोटल एरिया जो मेरा बढ़ा, बढ़ा है, ये कितना परसेंट इंक्रीज हुआ है, ये निकालना है, ठीक है। तो देखिए इसका मतलब क्या हुआ, ये तो हंड्रेड तो था ही, ऐसे लेके यहाँ तक ये हंड्रेड था, और ये भी आपका क्या था, हंड्रेड था इस जगह से लेके इस जगह तक, लेकिन ये पोर्शन बड़ा है, ये कितना है, प्लस ये वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन कितना है। तो अब इसके अगर मैं इसका एरिया निकालना चाहता हूँ तो मुझे क्या बोलना पड़ेगा, इसका लेंथ कितना है, इसका विड्थ ये कितना है, इन दोनों के निकालना है। तो अभी पहले इसकी, तो पहले मैं इसकी लेंथ कैलकुलेट करूँ कि लेंथ कितनी है। चलो इसके लेंथ कैलकुलेट करते हैं। लेंथ कितनी है, पहले कितनी थी हंड्रेड प्लस हंड्रेड का कितना किया हमने, ट्वेंटी परसेंट हमने इंक्रीज़ किया। हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, ट्वेंटी, तो टोटल कितना हो जाएगा वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी। अभी विड्थ देखते हैं, विड्थ कितना होगा इसका, भाई पहले कितना था हंड्रेड और अब कितना इंक्रीज कर दिया हंड्रेड का टेन परसेंट, इसका मतलब कितना हो गया ये, अब टोटल कितना हो जाएगा hundred plus ten equal to one one zero. ठीक है, तो अब ये काम करें, ये डेटा यहाँ रख देते हैं one twenty into one one zero. ठीक है, आया। अभी आप एक सौ बीस को और एक सौ दस से गुणा करते हैं तो आपको कितना मिलेगा, तेरह हज़ार दो सौ, ज़्यादा तेरह हज़ार दो सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, अभी आपका एरिया निकालते हैं, कितना एरिया इंक्रीज हुआ, इंक्रीज एरिया कितना हुआ, नया एरिया कितना तेरह हज़ार दो सौ माइनस पुराना एरिया कितना दस हज़ार, तो टोटल कितना बढ़ गया आपका बत्तीस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर बढ़ गया। तो अब ये बत्तीस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर बढ़ा है, ये कितना परसेंट बढ़ा है इसका, दस हज़ार का। तो आप एक काम कीजिए, कैलकुलेट कर लें, दस हज़ार का मान लो आपने एज्यूम कर लिया कि भाई एक्स परसेंट बढ़ गया ये, तो यहाँ पे कितना बचेगा आपके पास बत्तीस सौ। आप इसको सॉल्व करके देखिए क्या मिलता है, बत्तीस सौ मल्टीप्लाई हंड्रेड अपॉन टेन थाउजेंड, एक दो तीन चार, एक दो तीन और चार, चार जीरो चार जीरो कैंसिल हो गया। इसका मतलब आपको कितना मिल गया बत्तीस परसेंट इसका एरिया क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। ठीक है, हुआ कॉन्सेप्ट क्लियर। तो देखो सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि जितना भी एरिया इंक्रीज होता है, आप क्या करें, सबसे पहले सॉल्व करने के लिए उसको लेंथ को सौ सौ एज्यूम कर लें, तो एज्यूम कर लिया, सौ लेंथ ले लें, सौ विड्थ ले लें, और फिर जितना भी एरिया इंक्रीज होता है आप उसके हिसाब से उसको बढ़ाएं, उसको फिर मल्टीप्लाई करें और देखें कितना बढ़ गया, उसमें से उसको माइनस कर दें और जो पहले वाला एरिया था उसका उतना परसेंट उसको कैलकुलेट कर लें कितना है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं देखो इसका एरिया बत्तीस परसेंट बढ़ गया है। तो अभी तो देखो ये बढ़ने वाला था, अगर मान लो अभी हम आगे चलते हैं, हम बोलते हैं कि मान लो कोई ये रेक्टेंगल था, वहाँ पर रेक्टेंगल था <clears throat> जिसको हमने नाम दिया पी क्यू आर। अभी बोला जाए कि अब देखो इसमें क्या पॉसिबिलिटी है। नंबर एक पॉसिबिलिटी, एक पॉसिबिलिटी क्या है कि हम लेंथ को इंक्रीज कर दें, विड्थ को भी इंक्रीज कर दें। नंबर दो पॉसिबिलिटी क्या है, लेंथ को डिक्रीज कर दें, विड्थ को भी डिक्रीज कर दें। नंबर तीन को इंक्रीज कर दें, विड्थ को डिक्रीज कर दें। नंबर चार लेंथ को डिक्रीज कर दें, विड्थ को इंक्रीज कर दें। देखो हमारे पास चार पॉसिबिलिटी हैं। मतलब हम <clears throat> पहले केस में आप केस ले लीजिए, चलिए पहले केस हम दोनों को बढ़ा सकते हैं, जैसा सिंपल। केस नंबर टू में हम लोग क्या कर सकते हैं, दोनों को डाउन कर सकते हैं, दोनों को कम कर सकते हैं। केस नंबर थ्री में हम लोग क्या कर सकते हैं, एक को बढ़ा दें, एक को कम कर दें। केस नंबर फोर में क्या कर सकते हैं, एक को कम कर दें और एक को ज़्यादा कर दें। ठीक है, तो देखो अभी अगर ऐसे क्वेश्चन सब हमें सॉल्व करने हैं तो ये हमें एक चीज़ ध्यान में रखना पड़ेगा। हम ये ध्यान रखते हैं, चलिए एक जनरल फॉर्मूला निकालते हैं कैसे इसको सॉल्व किया जाए। मान लो <clears throat> x और y ये परसेंट हम इंक्रीज करते हैं, ठीक है, जहाँ भी हम इंक्रीज करेंगे वहाँ पर हम क्या क्या करना पड़ेगा, हमें दोनों को प्लस करना पड़ेगा। जहाँ भी हम डिक्रीज करेंगे वहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। जैसे पहले वाले केस के लिए लेते हैं, हमने क्या किया, दोनों को plus plus x multiply y on hundred. ठीक है, दूसरे केस के लिए बात कर लेते हैं। चलो यहाँ पर क्या किया, दोनों को डिक्रीज किया, इसका मतलब माइनस एक्स माइनस वाई। ठीक है, क्या आएगा, plus plus x multiply y upon hundred. तीसरे वाले केस के लिए अगर हम बात करते हैं, हमने क्या किया, लेंथ को इंक्रीज करा, विड्थ को डिक्रीज किया, क्या जाएगा, minus x multiply y upon hundred. चौथे वाले केस के लिए हम बात करते हैं तो हमने क्या किया, इसको डिक्रीज किया, plus y minus x multiply y upon. तो देखिए जो प्लस सिंबल है वो क्या शो करता है, इंक्रीज को।
माइनस सिंबल किसको शो करता है? डिक्रीज को, ठीक है। तो देखो हमने पीछे भी यही काम किया था, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। तो आप इन चारों तरीकों से देखें, ये चारों के चारों, आप इनसे किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप इनको याद नहीं रखना चाहते हैं तो केवल ये ध्यान रखिए कि आप क्या निकालिए, रेक्टेंगल बना लें, पहले तो उसका एरिया निकाल लें, एरिया फोर कितना था, ठीक है। उसके बाद में आप क्या निकालें, एरिया आफ्टर कितना है निकाल लें। फिर आप क्या करें, इंक्रीज एरिया कितना है, एरिया कितना है वो निकाल लें। तो उसके लिए क्या करेंगे आप, area after minus area before, इसको निकाल लें, कितना आएगा। अभी ये कैलकुलेट कर लें कि एरिया बिफोर का कितना परसेंट इंक्रीज एरिया है, कितना परसेंट है। आप यहाँ पर x की वैल्यू के कैलकुलेट कर लें, यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट है तो बोलिए, कोई समस्या है इसके अंदर नहीं? आगे बढ़े, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हम अब बात करते हैं एक स्क्वायर की। तो देखो स्क्वायर में क्या होता है, स्क्वायर के चारों के चारों साइड्स कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं। और वही बात, चारों के चारों साइड्स कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं। नंबर दो, नाइन्टी डिग्री होता है। नंबर तीन क्या होता है, पैरेलल होता है। केवल फर्क यहाँ पर होता है, वहाँ पर आमने सामने वाले साइड्स यानी अपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं, यहाँ पर सारे के सारे साइड्स ही इक्वल होते हैं। अगर आप इसका एरिया निकालते हैं, एरिया क्या होता है इसका, साइड इंटू साइड। बहुत सी बार हम लोग इसको क्या लिखते हैं, साइड का स्क्वायर यानी चार का वर्ग, ठीक है। इसके अंदर अगर निकाला जाए तो चलो एक एग्जांपल ले लेते हैं फटाफट से। तो अभी हमने एज्यूम कर लिया कितना, हंड्रेड हंड्रेड, तो एरिया कितना आ गया, हंड्रेड का स्क्वायर इक्वल टू, इस एरिया का नाम दो फटाफट से ए वन, तो कितना मिला आपको, टेन थाउजेंड। सपोज करो कितना बढ़ा दिया इसका साइड को, इंक्रीज कर दिया, मान लो, चलो एज्यूम कर लो, चलो टेन परसेंट इंक्रीज कर दिया, तो अभी अभी कितना हो गया, ये कितना हो गया एक सौ दस, ये भी कितना हो गया एक सौ दस। अभी आप क्या करेंगे, एक सौ दस इंटू एक सौ दस मल्टीप्लाई करिए, कितना हो गया एक सौ इक्कीस जीरो जीरो, कितना हो गया। तो टोटल एरिया कितना इंक्रीज हो गया आपके पास में, बारह हज़ार सौ माइनस दस हज़ार इक्वल टू कितना बचा आपके पास में, इक्कीस सौ बच गया। तो इसका मतलब अब दस हज़ार का ये निकाल लें कि इक्कीस सौ कितने परसेंट, इक्कीस सौ मल्टीप्लाई हंड्रेड अपॉन टेन थाउजेंड। देखो एक दो तीन चार, हाँ कट रही है दो और दो चार, दो दो चार, तो इसका तो कितना बचा ट्वेंटी वन परसेंट। इसका तो इसका एरिया कितना इंक्रीज हो गया, ट्वेंटी वन परसेंट इसका एरिया इंक्रीज हो गया, है ना। बहुत आसान, बहुत आसान है, थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए, बहुत आराम से हो जाएगा और फटाफट होगा। इसे क्वेश्चंस आते हैं, ऐसे क्वेश्चंस एसएससी और बहुत सारे एग्जाम्स में कई बार देखे गए हैं, तो क्वेश्चन बहुत आराम से आते हैं। आप इसकी प्रैक्टिस करिए, बहुत आराम से होगा, ठीक है। चलिए अब कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं। चलो एक प्रैक्टिस करके देखते हैं क्या आप लोग कर सकते हैं। तो देखो पहले मैंने क्या बोला आपको, रेक्टेंगल बनाइए, कितना है हंड्रेड, अब इसने कितना कर दिया पाँच परसेंट बढ़ा दिया इसका, तो ये कितना हो गया अब एक सौ पाँच, ठीक है। ये भी हंड्रेड एज्यूम किया, कितना बढ़ाया टेन परसेंट, तो कितना हो गया एक सौ दस। अब सौ को सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो ये आप तो देख ही रहे होंगे, ये तो फिक्स है हर बार, ठीक है। अभी क्या करेंगे, एक सौ पाँच को एक सौ दस से मल्टीप्लाई करिए फटाफट से, क्या मिलने वाला है, करिए करिए फटाफट, क्या, क्या मिलेगा, फटाफट मल्टीप्लाई करिए, क्या मिलेगा ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास, बहुत बढ़िया। अभी इन दोनों का डिफरेंस निकालिए फटाफट, कितना डिफरेंस आया पंद्रह सौ पचास। अभी निकाल लो दस हज़ार का कितना परसेंट, पंद्रह सौ पचास होगा। यहाँ पे आप क्या लिखेंगे हंड्रेड, तो हंड्रेड को इधर ट्रांसफ़र करो, कितना आया हंड्रेड। इस टेन थाउजेंड को इधर ट्रांसफ़र करो फटाफट से, कितना आया चार जीरो जीरो नहीं है इसमें, तीन ही है, तो एक दो तीन कट गया तो कितना बच गया एक सौ पचपन अपॉन दस equal to fifteen point five percent. ये एरिया क्या हो गया आपका इंक्रीज हो गया। तो देखिए आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा, होगा आपका बी ऑप्शन सही। चलो एक प्रैक्टिस और कराता हूँ। ये देखो अभी क्या बोलता है कि देखो दस हज़ार तो फिक्स कर लो आप, दस हज़ार तो आप फिक्स कर लो कि हाँ भाई ये तो फिक्स है ही। कितना बढ़ाया वो देखो, पाँच परसेंट बढ़ा दिया एक सौ पाँच, कितना कम कर दिया दस परसेंट, कितना कम कर दिया नब्बे। अब बस अब आपको क्या करना है, एक सौ पाँच और नब्बे को मल्टीप्लाई करना है, तो कितना आएगा फटाफट करके देखो कितना आएगा, नाइन नाइन फोर five zero, good. अब देखो ये कितना है, बड़ा कौन है ये, इसका मतलब क्या हुआ nine four five zero minus पहले कितना था टेन थाउजेंड, तो कितना बचा, करो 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 फटाफट फटाफट फटाफट, कितना बचा पाँच सौ पचास, किसका माइनस का, इसका मत, मतलब माइनस का शो कर रहा है कि एरिया क्या होगा, डिक्रीज होगा। तब ये निकाल लो टेन थाउजेंड का कितना परसेंट होगा पाँच सौ पचास, सीधा यहाँ रख दो सौ, डायरेक्ट एक दो तीन, एक दो तीन, एक्स इक्वल टू कितना गया फाइव पॉइंट फाइव परसेंट क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। तो आपका ऑप्शन क्या सही हो गया है ना। फटाफट क्वेश्चन करने का तरीका, टाइम ही नहीं लगेगा, ठीक है। लेकिन ये ध्यान रखिए कभी कभी एग्जाम में क्या होता है, जैसे तो देखो ऑप्शन में यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर कभी कभी ऑप्शन में क्या करता है वो यहाँ लिख देता है कि 5.5% बढ़ जाएगा, या ऐसा भी ऑप्शन आता है 5.5% कम हो जाएगा। तो ऐसे ऑप्शंस चूज करते समय आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पर सिंबल कौन सा आ रहा है, अगर यहाँ सिंबल माइनस आया तो ये हंड्रेड परसेंट क्या होगा, कम होगा, ये ध्यान में रखिए। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, निकाल तो लेते हैं लेकिन ऑप्शन चूज करने में गलती कर देते हैं। तो आप ये ध्यान में रखिए कि अगर माइनस आता है तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा, कम होगा, प्लस आता है तो क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन करते हैं फटाफट। देखिए टेन थाउजेंड तो फिक्स है ही हमारा, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। कितना कम किया, नाइन्टी फाइव इंटू एक सौ दस, नाइन्टी फाइव इंटू एक सौ दस, तब करके देखो फटाफट नाइन्टी फाइव को मल्टीप्लाई करोगे एक सौ दस से कितना मिलने वाला है, ये मिलेगा आपको दस हज़ार चार सौ पचास। तो देखो क्या हुआ, कितने का डिफरेंस, साढ़े चार सौ का डिफरेंस, ठीक। टेन थाउजेंड का कितना परसेंट होना चाहिए अब ये, टेन थाउजेंड का कितना परसेंट होगा फटाफट बोलो, हाँ साढ़े चार परसेंट। आ गया फटाफट से आंसर। तो देखो आपको लिखना कितना पड़ा, केवल दो लाइन लिखनी पड़ती है, बाकी कुछ भी लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है। चलिए आगे चलते हैं फटाफट। देखो टेन थाउजेंड तो फिक्स है ही, इसको तो फिक्स कर लो। कितना कम कर दिया, पाँच परसेंट, नाइन्टी फाइव कितना, इसको भी कम कर दिया, कितना कम कर दिया, दस परसेंट, तो कितना बचा नब्बे। अब नाइन्टी फाइव को किससे मल्टीप्लाई करोगे, नाइन्टी से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा आपका, फटाफट बोलो एट फाइव फाइव ज़ीरो। कितना कम हो गया, फटाफट से माइनस कर लो टेन थाउजेंड में से कितना बच गया, चौदह सौ पचास। इसका मतलब किसका बचा चौदह सौ पचास? माइनस का। इसका मतलब अपने आप आपको दिख रहा होगा एरिया कम हो जाएगा अभी चौदह सौ पचास। कितना परसेंट होगा टेन थाउजेंड का? फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, <clears throat> आ रहा है आपको फटाफट। देखिए बड़ा स्पीड, देखिए अब आगे चलते हैं फटाफट। टेन क्या किया फटाफट, वर्ग है स्क्वायर है, तो देखो टेन थाउजेंड को फिक्स करो फटाफट। टेन थाउजेंड यहाँ पे आप चाहो तो प्रैक्टिस हो जाए तो आपका एक्स भी लिख सकते हो। ठीक है, कितना बढ़ाया आपने? दस परसेंट बढ़ाया, तो कितना हो गया एक सौ दस इंटू एक सौ दस कितना होता है एक सौ इक्कीस डबल जीरो। कितने का डिफरेंस है फटाफट देखो, दस हज़ार माइनस करो यहीं पे फटाफट, कितने बचा? इक्कीस सौ बचा। तो यहाँ पर रखो इक्कीस सौ, तो कितना परसेंट आ रहा है देखो फटाफट, दो कैलकुलेट, तो आपके पास कितना बच रहा है? ट्वेंटी वन परसेंट बच रहा है। तो क्या ऑप्शन हो गया आपका ट्वेंटी वन परसेंट। देखो है ना फटाफट करने का तरीका। चलो अब मान लो कम कर दें तो, कम कर दे तो टेन थाउजेंड तो रखो फटाफट, to x upon hundred equal to कितना कम कर दिया दस परसेंट, तो कितना हो गया नाइन्टी इंटू नाइन्टी कितना हुआ एटी वन हंड्रेड। कितने का डिफरेंस आ रहा है? उन्नीस सौ का डिफरेंस आ रहा है। यहाँ पे कितना रखोगे? उन्नीस सौ रखोगे तो एक दो दो जीरो कट गया, दो जीरो ये कट गया, तो कितना बच गया एक्स इक्वल टू नाइनटीन। इसका मतलब कितना परसेंट? नाइनटीन परसेंट क्या हो गया? डिक्रीज हो गया। आ रहा है आपको निकालना? देखिए है ना बहुत आसान, फटाफट क्वेश्चन होते हैं इससे। कॉन्सेप्ट अगर समझ में आ जाता है तो करना बहुत आसान है, अगर कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता तो फिर आप कितना भी करते रहें क्वेश्चन होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हो तो जाएगा लेकिन बहुत मुश्किल होगा। ठीक है, चलिए <clears throat> अब हमारी मुलाकात अगले लेक्चर में होगी, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, एक बात ध्यान में रखिए, जाने से पहले अपना प्रैक्टिस सेट लेके जाइएगा, उसके बिना नहीं जाइएगा। घर में जाइए, प्रैक्टिस करिए। ऐसे अभी वाले क्वेश्चंस और जो पहले जो हमने तीन दिन में किए हैं वो क्वेश्चंस आपको इस सेट में दिए हुए हैं, तो आप करके देखिए। और अगर कोई प्रॉब्लम्स आती है तो आप अगली क्लास में हमसे पूछिए। ठीक है, ओके, थैंक यू।